हेदर का सेस अक्षात and welcome back to another tech video और इस वीडियो में हमारे पास है Xiaomi का latest and greatest smart band जो है Xiaomi का Mi Band 4 आप इसे fitness tracker करने के सकते क्योंकि fitness tracker के साथ साथ काफी और अच्छे अच्छे features के साथ आता है जो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी बेलिक है सबसे पहले माप लोगों को यह बताना चाहूंगा कि यह अभी तक इंडिया में अवेलेबल नहीं है यह मैंने मंगाया है चाइना से अभी तक इंडिया में रिलीज नहीं हुआ है मैं आपको इस वीडियो के एंड तक बता दूँगा कि मैंने कहा से लिया है और कितने का लिया है और कितना टाइम लगा आने में और क्या एक्सचार्ज़ मैंने अगर आप पेकरे वो सब आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा और यह video में मैं सिर्व इसका unboxing करूँगा और इसका एक overview दोंगा आप लोगों को और इस video के बाद एक और विडियो भी आएगी जिसमें इसका मैं full review दोंगा आप लोगों को और अभी हम start करते हैं पहले इस smartband की unboxing के साथ कर दो कर दो कर दो कर दो अभी तक जो फर्स्ट हैंड्स ओन इंप्रेशन इस M.I.Band का ये काफी अच्छी बिल्ड है इसकी मतलब जैसे सारे M.I.Band की होती है अल्मोस्ट वैसी अच्छी बिल्ड है जो बैंड है वो भी बहुत अच्छी कॉलिटी का है हमेशा की तरह मतलब मुझे अल्मोस्ट से मी लग रहा है बैंड जो पिछली बार था और जो आपको में डिफरेंस में दिख रहा होगा इसकी स्क् मेजर जो सबसे बड़ा चेंज है M.I.Band 3 से और मेरे को ओफर में साथ में बैंड फ्री मिला है तो जो इस बैंड की कॉलिटी है वो इस बैंड के आस पास भी नहीं है मतलब यह एक लोकल चाइनीज ऐसी बैंड है मतलब कंपनी तो शाओमी भी चाइना की है पर इस बैंड क काफी अच्छी और काफी अलग है और अगर हम बात करें इस बैंड के फीचर्स के बारे में तो सबसे पहले आपको इसमें एक फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलता है जिसमें आपको 2.5D कर्फ ग्लास का प्रडेक्शन मिलता है विद ए अंटी फिंगरप्रिंट कोटिंग उसके साथ ही आपको यह लार्जर डिस्प्ले मिलता है पहले से यह बड़ा है जो की है 0.95 इंचिस का और इसमें आपको 400 Nits की ब्राइटनेस मिल जाती है इस डिस्प्ले में 24 बिट की कलर डेफ्थ मिल जाती है इसमें 50 मीटर वाटर रेजिस्टेंट है इसमें 3 आक्सिस अक पर वो इतने अक्यूरेट नहीं थे जितने इसमें होंगे बाकी तो मैं आपको यह सब चीज़े फुल रिव्यू में बताऊंगा यह अपने और यह अभी तक काफी अच्छा बैंड लग रहा है मेरे को अभी मैं इसको अपने फोन की साथ करता हूं इसके में हाइलाइट मे करने के लिए अपने फोन में MIFIT का एक डाउनलोड करना पड़ेगा यह है MIFIT का आप आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से आप स्टोर से जो भी चीज़ आपके पास मैं इसको सेट अप बगेरा कर लूँगा बाद में मैंने कहां से लिया और कितने का लिया है और कितना टाइम लगा आने में और क्या एक सचार्जस मैंने अगर आप तो इस वीडियो के लिए सिफ इतना ही और बाकी की जो सारी डिटेल्स आपको इस बैंड के बारे में अगर जाननी है तो अगली 10-15 दिन में आपको इसका फूल रिव्यू देखने को मेरे से तो यार अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन दबाए बेना तो बिल्कुल मत जाना तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी दक सब्स्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज जाके सब्स्राइब कर दो नीचे आपको लाल गला बटन दिख रहा होगा उसे जाके कर दो